विल्कम बैक टू माय चैनल पूजासरमा की प्यारी दुनिया में आप लोगों का फिर से एक वर्स वागत है तो आज मैं एक होम टिप्स लेकर आई हूँ विडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजेगा तो चलिए मैं आज विंटर सेजन का एक म मॉस्टराइजर उपाई बता रही हूँ वह नारियल तिल तो यह जो नारियल तिल मैं फेस पे लूंगी और इसे फेस पे अच्छे से मसाज करोंगी देख लीजए आप लोगों मैं कितना लिए हूँ अपने फेस के करडिंग लोगी और इसे अच्छे से दिखो अपलाई क करते हैं ठंडे में लेकिन वह बहुत जली सुक जाता है काम नहीं करता है फिर भी स्कीन राइ हो जाता है तो मैं बेटर हों के लिए एक लिए हूँ वह है कोकोनट ओई ठीक है आप बस यह अपने फेस पे के अपने बॉड़ी पे भी आप लगा लोगे ना तो यह सबसे ज् मसाज कर लोगे ताकि तील आपका जो पूरा एबसॉप कर ले इसकीन में उसके बाद अगर आप छोड़ दोगे फिर आपका स्कीन बहुत ज्यादा ही मॉस्टराइज रहेगा हर चीज से बेटर है कोकोनट ओयल जो आपका हीयर काभी हेयर ओयल में भी काम करता है और आप ब कोविंट आपका यही मैं दूंगी कि आप रात को सोते सोने से पहले आप मॉस्टराइजर के जगा कोकोनट वाटर में बोर रहे हैं कोकोनट ओयल लगाई तो ज्यादा बेटर होगा मेरी विंटर सेजन में मैं बहुत ही नुकसा आप लोग के साथ शेयर करूंगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कर दे और मुझे कमेंट करके बताए और सर्दीव में आप लोग को कौनसा कौनसा टिप्स चाहिए क्या प्रॉबले मैं शेयर कीजिए मैं अपने तरीके स जो मैं यूज करती हूं मैं आप लोग के साथ सेयर करूंगी मेरी चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजे ताकि मेरी हर वीडियो आप लोग के पास पहले पहुंच सके यह देख से करें मैं पूरा स्कीन में अच्छे से मेल्ट कर यह ताकि अच्छे से सुख जाए इस तरह से आप कुछ भी नहीं यूज करें वेसलीन में ज़रूरती है निप्या का यह बिजाशना मात्र सिर्फ नाडियल तेल सिर्फ कोकोनट वाइल ज़रूरत है और कुछ भी जिसे आप फेस में भी लगा सकते हैं और बोडी में भी ल झाल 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 झाल